राजपुरा के आईटियाई चोंके नजदीक ट्रक से टक्कर हो जाने के कारण मोटर सैकल स्वार एक मैला की गटना स्थाल पर ही मोथ हो गई जबकि उसका पतीवा धाई साल का बच्चा बालबाल बच गए इस पर कारवाई करते हुए थाना सिटी पुलिस ने ट्रक को अपने कबजे में लेकर मृतक मैला के शव को पोस्ट माटम के लिए सीवल हस्टाल भेद दिया मोके से प्रापत जानकरी के अनुसार गुरिंदर सिंग निवासी गांव चमारू अपनी पतनी हरजिंदर कौरवा ड़ाई साल के बच्चे के साथ मोटर सैकल पर स्वार होकर सीवल हस्पताल से दवाई लेकर अपने गांव घर वापिस जा रहा था जब वहर राजपुरा के आई टीए चोप से कुछी दूरी पर पहुंचा तो पीछे से आ रहे एक ट्रक ने उसके मोटर सैकल में टकर मार दी जिसके कारण मोटर सैकल के पीछे बैठी हरजिंदर कौर सड़क पर गिर गई और उसके उपर से ट्रक निकल गया जबकि उसका पती और बच्चा दूसरी तरफ गिरने के कारण बाल बाल बच गए ट्रक जो राजपुरा की रेता बजरी मार्किट में रेता उतार कर जीरकपुर वापिस जा रहा था इस मोके पर ठाणा सिटी पुलिस पोच गई और मृतक महिला के शब को पोस्माटम के लिए सिवल हस्ताल भेज दिया गया वह ट्रक को अपने कबजे में लेकर ट्रक चालक के खिलाव मामला दर्च कर अगली कारवाई शुरू कर दी यहां देखने वाली बात यह थी कि अक्सर ऐसे हाथसों में देखा जाता है कि ट्रक चालक मोके से भाग खड़े होते हैं मगर इस ट्रक का चालक मोके से भागा नहीं बलकि एक घंटा गटना स्तल पर ही खड़ा रहा और अपने आपको पुलिस के हवाले कर दिया बच्चा ठीक है ते केड़े पिंड़तों तुसी चमारूतों तुसी किते जा रहे सी के इनुन लेकि असी कार जा रहे सी के अच्छा राजपरा से कैमरामेन ललित कुमार के साथ मीडिया परसंद दिनेश सचदेवा निउस टीनें अ प्रच्चा र hm थहत थोलित भी सतस्थी चरोचतों तुसी सलनल यहार हु़तों तुसी चमार्पफिक सम्मार्पद Tutक्ष। झाल झाल